Welcome back to YouTube channel friends. कैसे हो आप लोग? बहुत दिनों बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा बिजी था फ्रेंड्स। और आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग बनने वाला है। वो aquarium में जो मैट डालते हैं हम, जो ग्रीन कलर की मैट डालते हैं, आर्टिफिशियल मैट्स मैट, ओके, जो ओरिजिनल grass लगती है और बहुत aquarium बहुत अट्रैक्टिव लगता है फ्रेंड्स। तो इसी के कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। बहुत से कस्टमर्स के फिशेस मरती है, उसके कारण भी जानने वाले हैं क्यों फिशेस मरती है, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप एक छोटा सा सब्सक्राइब कीजिए। मैं नहीं चाहता हूँ मेरे सब्सक्राइबर, मेरे फ्रेंड्स, मेरे relatives लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन में रहे। ये जो वीडियो है आपके relatives के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले कि उनके फिशेस क्यों मरती है, ठीक है। सो लेट्स बिगिन. आपके पास aquarium होता है फ्रेंड्स, और aquarium में मेनी ऑफ द पीपल क्या करते हैं, कस्टमर्स क्या करते हैं, वो ग्रीन मैट डालते हैं, ओके। देखिए ये ग्रीन मैट डालते हैं, ओके। एक आर्टिफिशियल मैट है, ये भी आर्टिफिशियल मैट है, ठीक है। तो ये डालते हैं बॉटम में, ओके। और बॉटम में डालने के बाद फिशेस ऐड कर देते हैं और ये इसके ऊपर स्टोन्स रखते हैं क्योंकि ये बाहर ना निकले, ओके, बॉटम में चिपका रहे। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, ये दोनों भी आर्टिफिशियल है, प्लास्टिक के हैं, ओके, नेचुरल कुछ है नहीं इसमें। आप aquarium में डालने के बाद आपका aquarium बहुत अट्रैक्टिव लगेगा, ऐसा लगेगा आपको कि आपके फिशेस बहुत खुश हैं, ओके। और आपको भी देखने को बहुत कंफर्टेबल फील होगा आपके आइज़ को। कोई भी कोई भी आपके घर में जो गेस्ट आता है वो भी बहुत अट्रैक्टिव होंगे और बहुत बहुत ही बहुत प्रशंसा करेंगे, ओके, बहुत तारीफ़ करेंगे आपके aquarium की कि बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। लेकिन ये सही में ये ऑप्शनल ये जो green grass है ये सही है या नहीं है? तो सबसे पहले अगर आप ये grass लगा रहे हैं आपके aquarium में तो स्ट्रॉन्ग फिल्टर होना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज क्या होता है, ये aquarium का मैट अगर ये बॉटम में आप लगाते हो तो इसके नीचे क्या होता है फ्रेंड्स, डर्ट जमा हो जाती है, ओके। इसके बॉटम aquarium के बॉटम में डर्ट जमा हो जाती है। डर्ट जमा होने के बाद वो डर्ट निकल नहीं पाती है बिकॉज ये जो चिपका रहता है और इस चिपका रहने के अंदर इसके अंदर डर्ट हो जाती है और डर्ट प्रॉपरली नहीं निकलती है। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपके aquarium के वाटर में अमोनिया तैयार होता है। अमोनिया तैयार होने के बाद क्या होता है, ऑक्सी पानी जो aquarium का पानी है तो उसमें ऑक्सीडाइज नहीं होता है, ऑक्सीजन लेवल बहुत कम होता है। आपके फिशेस, सारे फिशेस ऊपर आने लगेंगी, <clears throat> वो अनकंफर्टेबल फील करेंगे आपके फिशेस और वन बाय वन क्या होगा, आपके फिशेस मर जाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, जब भी आप ये मैट लगाएंगे तो मैट लगाने के बाद कौन सा भी मैट लगाओ, ये लगाओ ये लगाओ, कौन से भी मैट लगाओ, फ्रंट जो ग्लास है उसमें वन इंच खाली रखो, बैक कांच है, ओके, बैक का पोर्शन है आपके aquarium का कांच का, वन इंच खाली रखो, एम्प्टी रखो। मतलब क्या होगा, जो भी डर्ट है वो बाहर निकल जाएगी और आपका फिल्टर वो कैच कर लेगा, मतलब पानी ज़्यादा गंदा नहीं होगा, पानी में ज़्यादा अमोनिया नहीं होगा। और बताना चाहूँगा, अगर आप मैट लगाते हो, ओके, तो दस या पंद्रह दिन में क्या करना है, फिफ्टी परसेंट वाटर चेंज करना है, फिल्टर चेंज क्लीन करके वापस लगाना है। इससे क्या होगा, पानी भी साफ़ रहेगा, मेंटेन रहेगा और आपके फिशेस भी मरेंगे नहीं। और ये सही बात में ये अच्छा है या नहीं है, तो दिखने का तो बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, लेकिन आप यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ा मेंटेनेंस देना पड़ेगा। मोबाइल में आप रिमाइंडर लगा दीजिए कि मोबाइल का वाटर, आपके aquarium का वाटर आपको चेंज करना है या ओके, तो रिमाइंडर लगा दीजिए, बिकॉज इसमें से थोड़ा आपको आप इग्नोरेंस आ जाता है तो फिशेस मर जाती है फ्रेंड्स। तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप प्रॉपरली प्लान करते हो okay properly time to time water change करते हो तो आप grass लगा सकते हो। एडिशनल filter लगेगा इसको because bottom में का डर्ट खींचने वाला नहीं है। तो अगर आपको क्रिस्टल क्लियर वाटर चाहिए तो मैं रिकमेंड करूँगा ये नहीं लगाया तो भी चलेगा। अगर कोई गेस्ट आता है ओके तो 15 20 डेज़ वन मंथ के लिए आप लगा सकते हो। परमानेंट मत लगाइए because इसमें फिर अलगी जमा हो जाती है। अलगी जमा होने के बाद वो स्प्रेड हो जाती है पानी में और फिशेस को हार्मफुल होता है। सो, ये एक ये एक ऐसा प्लास्टिक का चीज़ है ये आपको फिशेस ये फिशेस को हार्मफुल नहीं करेगा और ये जो डार्क है ये फिशेस को हार्मफुल करेगा because ये थोड़ा आ, ये है पॉइंटेड है। तो फिशेस को ये स्क्रैचेस आ, सक, आ सकते हैं और ईचिंग हो सकती है ओके तो रिकमेंड करूँगा आप नहीं लगाएंगे तो भी अच्छा है और शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए लगाइए ऐसे लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए मत लगाइए। और लगाने के बाद क्या कीजिए एक, एक महीने के बाद आप इसको धूप में धूप में डाल दीजिए अच्छा वॉश करके सॉल्ट वाटर में ताकि इसमें के सारे डर्ट्स और जर्म्स सारे मर जाए और वापस से आप इसको लगा सकते हो ओके। सो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स और।